Question number 7 है, show that the arithmetic mean between two numbers, 4 and 8, is greater than their geometric mean. कैता है arithmetic mean, जो am है, दो number हमें से गिवन किये हैं, कैता है am, am क्या है, दो numbers से गिवन है, दो number क्या है, two numbers से गिवन हैं, question में, two numbers. जो number given है, वो है, हमारे पास, a is equal to 4, हम कहते है a is equal to 4 and b is equal to 8. कहते है arithmetic mean between them, mathematic mean am जोंच सा है, इन दोनों के दिरम्यान, जोदी बाद है am जोंच से घिमेटीक मीन बीन दोनों के दिरम्यान होता है, कहते है वो बड़ा है, am जो उसा है, वो बड़ा है जो बड़ा है कि से, Geometric mean से जो इन रोरों के लिम में Arithmetic mean है वो बड़ा होगा Geometric mean से अब Arithmetic mean मैं इंको सालसाद लेकर चलता हूं अब am क्या होता है am is equal to a plus b and geometric mean क्या होता है GMG से कहते है geometric mean आप पूरा भी लिए सकते है is a plus b a b plus minus a b तिक मुकमल से हम यू कहते है positive यू नहीं लिखा नहीं है लेकिन पुछ इस फुदा negative भी आता है positive यू पर compare करें तब ही ठीक है arithmetic mean and geometric mean अब इसमें a 4 उट कर दें b 8 उट कर दें लिए निए तू arithmetic mean आ जाएगा और हमने show गरना है अब सेंबल कर दें i观 होती है गरती हिस तर चोटी टर्म किसे याद रहें data अब आएगा अरिस्मेट्रीक मीन एक जिगा पर टू फोर्फूट कर दें बीगी जगा फे एक पूट कर दें और नीचे टू एट नाइट टैन डावर ट्वैल्फ वावर टू तो यह बन जाएगा 6 तो 1, 2, 2, 6, 5 तो arithmetic mean is equal to आजएगा 6 arithmetic mean कि यहां किसके बराबर आजएगा? 6 के geometric mean की तरफ आजएगा geometric mean geometric mean geometric mean बनेगा plus minus 4 into 8 8 4 जा 32 अगर आप इससे ना भी करें मैं इसको लिख सकता हूँ 4 into 4 4 into 4 into 2 8 क्यों था? 4 into 2 लेखने के एक वज़ा थी कि हम कुछ शो कर सकें इन जन्में बात कर सकें यह क्या बन जाएगा 4 square into 2 तो अगर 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 बाती निकाला माइन साइन लेट्स को समया से रिणोर का लेते हैं ठीक है, geometric mean में positive term लेते हैं negative तो ऐसे ही छोटी हो जाएगी positive negative जन्मल भी पता रागा geometric mean छोटा है और positive से चलिखते जाते हैं 4 square आप 4 square बाहर आ जाएगा इसा लिख दूना जाएगा 4 square into under root 2 अब force ये और ये कट जाएगा इसमें तो ये बाइज जाएगा 4 अब 2 का जो square root है अगर का अग्लेटर से आप find करें 2 का square root under root 2 ये आ जाएगा something 1 point into 1 point 4 1 4 so on अब अगर 4 को आप multiply भी कर ले 4 into 1 point 4 1 4 तो ये आ जाएगा 5.6 5.6 5.6 plus minus 5.656 ये क्या आ रहा है ये side पे चाहिए जाएगा जी ये हम geometric mean लिखने है अब geometric mean क्या आ गया दो geometric mean आ गया है 6 sorry 5.65 and 6 और इदर arithmetic mean क्या है 6 तो 6 6 बड़ा है 5.6 ये 6 से 6 6 बड़ा है 5.6 से तो मैं इस ता लिखूंगा इसको के 6 is greater than plus minus 5.65 आप देखें plus में तो already ये बड़ा है अगर मैं इसका लिखूंगे plus में तो already बड़ा है plus की बड़ा है 6 से साफ नदर आ रहा है और negative में negative में तो बहुत बड़ा है तो दोनों के इसे में arithmetic मीन 6 क्या है arithmetic मीन greater है geometric मीन से अब ये सेंबल क्या ये greater का सेंबल होता है इक्विलटी शोग करने के लिए greater और less than को शोग करने के लिए रिखा जाता है जिस तरफ का pace होता है उस तरफ आती है बड़ी तर्म ये जिसे चोंच होती है या उसे कहें उस तरह होती है लोटर ठीक तो असका सेंबल आप समझें टेट की तरह बड़ी रहाँ तो दुझे पासे निकीड़न क्या है और कि